नमस्कार दोस्तों मैं सुलिलाब का होस्त दोस्त फर्मिकॉम टेक का दड़का दोस्तों आज के जबाने में ब्रैंडिंग प्रेनिक जो ही सिब्सक्राहर को Match जीबल चीज होती है क्योंकि उसे एक recall value create होती है recall value क्या होता है basically कोई भी चीज़ अगर आप देखते हैं और कोई अगर किसी के बारे में पूचता है और अच्छानक से आपको उसी brand के बारे में याद आ जाए तो उसको बोलते है हम recall value उसी चीज़ के बारे में याद आ जाए तो उससे recall value नहीं create होगी उसी जगह पे अगर मैं कुछ ऐसे बैक में देशता हूँ, ऐसी बैक हो तो उससे एक recall value create होती है because customer जब वो back उनको मिलता है तब वो सब कुछ देखता है और कहीं न कहीं वो बात जो है जो लिखी हुई है यहाँ पे वो set होती है धेक है fix होती है दिमाग में और एक recall value create करती है अगर वो customer को एक बार मिलता है maybe वो हो सकता है कि भूल जा रहा है दो बार मिलता है उसको याद रहेगा तीन बार मिलता है याद रहेगा लेकिन बार-बार मिलता है तो वो एक बार permanently दिमाग में set हो जाता है अब यहां पर problem e-commerce sellers के लिए यह है कि वो सोचते हैं कि अगर हमें ऐसी poly bags छपवानी हैं ठीक है branding के साथ तो बहुत महिंगा पड़ जाएगा बहुत महिंगा पड़ जाएगा कैसे करे कहां से करे कौन भेजेगा तो यह देखे कुछ bags में आपको दिखाता हूँ यहां पर दिखा किस ले रहा हूं कि ऐसी bags भी बहुत सारे online sellers बेजते हैं जैसे कि यह बैग है और उसके बाद यह बैग है तो कुछ online sellers ब्रैंटिंग करके बेज रहा है अब यहां पर दो चीज आती है एक होता है कि one color जैसे कि यह आपको दिख रहा है single color है okay एक ही color है इसके अंदर black और दूसरा एक होता है two color जिसके अंदर दो color होता है जैसे कि यह है जहां पर आपको दो color नहीं in fact तीन color है black भी है और यहां पर red जैसा भी है और blue भी है okay तो यह तीन color हो गए तो वह color जितने आप यूज कर दें उस हि पेज दिया है तो इसके recall value अच्छी create होगी फिर मैं आपको दिखाता हूं देखिए इनकी भी अच्छी printing है problem अगर online seller ऐसा है जो amazon में sale करते तो आप यह bags यूज नहीं कर सकते अगर आप अपनी site से sale कर रहे है या फिर directly किसी clients को दे रहे तो आप ऐसी bags यूज करें otherwise ना यू तो यह भी है उसके बाद बहुत अले डिजाइन है कुछ ऐसा भी है ओके दिख रहा होगा आपको दें भी हाव सम्टिंग लाइक बिल्कुल देशी हाँ देशी सैस यह भी अच्छा है फिर सम्टिंग लाइक देस ओके तो यह पॉली बैक्स की बात हो गई आराइट जहां यह पर टो कुलर में आपको options अविलेबल है अलगलग size में अगर मैं pricing की बात करो दोस्तों यहां पे तो pricing के लिए मुझे देखना पड़ेगा screen यहां पे तो वन क्लर की अगर मैं pricing करोंगा बात करों वन क्स्टम प्रिंटे बैक्स 500 आप मिनिमम ले सकते हैं ठीक है with your logo printed on it single color में तो यह आपको पढ़ जाएगा करीबन पंदरा सो रुपए टैक्स पेड विद टैक्स ओक है साइज होगी साड़े चार बाइट तस तो साइज जैसे बढ़ती जाएगी लेट से मैं बात करता हूं जो स्टेंडर साइज है यौज इस आइट बैंट की साइज की बात करू बात करूँ बात करंच को अगरों 2800 रुपीज इंक्लूडिंग शिपिंग ओके शिपिंग यह जादा लग रहा है यहां पर तो शिपिंग जो है वह बहुत मेंगा हो दाँ यहां पर क्योंकि पांचों पीसे तो कम से कम 6 किलो के असपास इसकी अवराल वेट होगा 6-7 किलो इफार नौट रॉंग ओके तो यह सेम वे अगर आपको Amazon के भी बैग्स चाहिए Amazon के बैग्स इस तरह के तो वह भी आपको मिलेंगे प्लस छोटे साइज के जो आते हैं वो बिल्कुल वह भी मिलेंगे तो अलग-अलग साइजेस आप देख सकते हैं यहां पर Amazon की आप देख पारे होंगे यहां पर यह एक साइज है दूसरी एक साइज यह वाली है तीसरी एक साइज यह वाली है ओके चौथी एक साइज यह सब्सक्राइब लिखा हुआ है कि रिसाइक लेबल है और कहां कहां पर बनता है मार्केट एंड मनिफेक्ट्टर कहां पर है सब्सक्रिप्शन में लिंक भी दे रखिए आप वहां से जो है यह तरेक्ली पर्चेस कर सकते हैं में अपर्चे सर्फार के ढ़र आप दो हैं अपर दूसरे आती है यह जो अपर जाइब आपधों कि अपर करने की साइब आप देखेंगे तो महां पर महां यह थो पस्प्रिप्रिफ में दो आप अची आप गर हम आपर अगाप सता पड़ेगा बहुत ज्यादा सस्ता निह कं चीज है सेलोटेप तो सेलोटेप तो डेफिडिटली सब कोई यूज करते हैं वाइल पैकिंग दे मैटेरियल बॉक्स पैक करते हैं उस समय तो यहां पर भी डर रहता है सब ऑनलाइन से लिसको कि यार सेलोटेप हमें प्रेंडिंग की करवानी बहुत महिंगी पढ़ जाएग और उसमें सेलोटेप में एक इंच, दो इंच और तीन इंच की साइज आती है जैसे कि आपको पता होगा और उसमें अगर आपको प्रिंटिंग खरानी है तो कुछ देखिए आपसे सेंपल दिखाता हूँ जैसे कि यह सेलोटेप यहां पे लगाया हुआ हुआ है तो यह है अच्छी एक impression create होती है तो आप normal selective लगाते हैं अपने customers को products बेजने के लिए तो I think फरक पड़ता है बहुत फरक पड़ता है customer के mindset में brand value बहुत अच्छे level की create होती है और ये भी सोचिए कि जब जब वो product यह फिर package कहीं कहीं से गुजरता है तो वो brand दिखती है सबको तो एक brand value create होती जाती है हर एक stages पर कुरियर वाले जो लड़किया आते हैं वहां से ले के customer के वहां तक जब तक delivery नहीं होती है बीच में वह package हर एक जगह से अगर आपको वो चाहिए तो that would cost 7400 रुपीज ओके 7400 रुपीज अगर आपको transparent में चाहिए तो transparent में white में white में brown में तो brown में और एक box में अगर एक इंच की sellotape है तो एक box में आपको 144 रोल जाएंगे मतलब की 144 रोल जाएंगे और उसकी प्राइज होगी 7400 रुपए के आसपास and that would include free shipping and also tax included अगर हम बात करें यहां पर size उससे जो बड़ी हाती है दो इंच की तो price तो same ही रहेगी ठीक है which is 7400 रोल जो है वो कम हो जाएंगे which is 72 रोल अगर तीन इंच की बात करें तो वहां पर 48 रोल तो यह हो गई one color की लोगों आपको देना पड़ेगा अगर आपके boxes ज्यादा है boxes मतलब काटन ज्यादा है तो price obviously जो है वो कम हो जाएगी और काफी अच्छी कम हो जाएगी इसा नहीं है कि बस इतना ही काफी अच्छी कम हो जाएगी और फिर अगर दो कलर की बात करें शेलो टेप दो कलर की भी आती है जिसमें दो कलर प्रिंटेड होता है अगर उसकी बात करें तो वहां पर आपको प्राइस पड़ेगी और उसमें एक बाक्स में जैसा कि मैंने आपको बताया प्राइस कॉंटिटी से मी रहती है एक इंच में 144 दो इंच में 72 तीन इंच में 48 अगर आपको 5 बाक्स बनाने इसके तो 28,500 के आसपास गिरेगा और तीन बाक्स बनाने तो 19,800 के आसपास पास पढ़ेगा इंक्लूडिंग शिपिन और धिक्सोद गणिस दिगष आप दिग्राइस कैंट ओफ यह वां से अग्र दो प्रॉड़ अगर आपको ब्राइंग ब्राइन नच में स्टार्ट प्रॉड़ ना चाहते हैं तो कम से शुरुवार्द काना चाहते हैं चोटी ब्राइंड है आप से आपको information भी जो है, वो definitely मिल जाएगे, हमारा बहुत मन करता है कि हम भी ऐसी branding करें, unfortunately drop shipping में हम ऐसे हैं कि हम अपनी branding नहीं कर सकतें drop shipping में, इसलिए हम यहाँ पे कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं, और हमारी जो site से orders आते हैं, direct orders वहाँ पर ही हम कर सकते हैं, पर हमें डर लगता ह हमारे poly bags के अंदर material डाल दिया, drop ship का तो सत्य हनास हो जाएगा, इसलिए हम नहीं कर पा रहे हैं, बट कुछ strategy निकालेंगे हम कि वही हाँ, जो material जाता है, वो कहीं और से जाए, ताकि हम कुछ branding भी हमारी तरफ से कर पाएं, तो आपके पास एक अच्छा मौका है, यहाँ पर Okay, so that's about it दोस्तों, आज की वीडियो में इत्ता है के ना चाहूंगा, वीडियो पसंद आया तो लाइशे सब्स्राइब करना मत बुलेगा, कुछ feedback हो, reviews हो, कुछ भी हो, कुछ भी हो, कमेंट सेक्शन में प्लीज डालिए, और मैं definitely कोशिश करूं में रिप्लाइज देने की Thank you, take care, God bless you all, bye-bye. झालिए